नमस्कार, कैसे हैं आप सभी लोग। देखिए, हमने अभी पिछले दो लेक्चरों के अंदर जो ये Era Of Cold War था, 12th class की जो बुक है ये हमारी samkalin vishwa rajniti की, contemporary world political science की, तो इसके फर्स्ट चैप्टर के दो लेक्चर रिकॉर्ड कर लिए थे, समझ लिया था कि स्थिति कहाँ तक पहुँच गई थी। अब कुछ पॉइंट्स बच रहे थे कि जो Cold War थी, उस Cold War के ड्यूरिंग वर्ल्ड में कहाँ कहाँ पर जो अमेरिका और सोवियत रशिया है ये भिड़ रहे थे आपस में, इस पर ही बात करनी थी हमें। तो इसको एक बार इसमें वर्ल्ड मैप में अगर देखें तो एक तो ये है कोरिया वाला, नॉर्थ और साउथ कोरिया, कोरियन पेनिनसुला। फिर ये इंडो चाइना में अगर बात करें तो ये वियतनाम वाला एरिया जहाँ पे ये भिड़ रहे थे। भिड़ने में तो अफ़गानिस्तान में भी समस्या पैदा कर दी थी, जब अफ़गानी सॉरी अफ़गानिस्तान के अंदर सोवियत आर्मी एंटर कर गई थी, फिर एग्जिट कर गई थी, फिर अमेरिकन आर्मी एंटर कर गई थी। समस्या यहाँ भी पैदा हुई थी। गल्फ वॉर सबसे शानदार समस्या यहाँ पैदा हुई थी, जिसे क्यूबन मिसाइल क्राइसिस कहते हैं, क्यूबा मिसाइल संकट 1962 का। और समस्या यहाँ जर्मनी में भी पैदा हुई थी, बर्लिन ब्लॉकेड, जो बर्लिन में सोवियत रशिया के द्वारा दीवार खड़ी कर दी गई थी कि यहाँ पे जो पूर्वी जर्मनी है ये सोवियत नियंत्रण में था, पश्चिमी जर्मनी है <clears throat> ये अमेरिकन कंट्रोल में था या नाटो मेंबर्स के कंट्रोल में था। ठीक है, समस्या यहाँ टर्की में भी हुई थी, जो तुर्की है ये समस्या यहाँ पर भी हुई थी। तो अब इतना तो दे नहीं रखा है ट्वेल्थ के अंदर, अगर ट्वेल्थ में इतना पढ़ा देंगे तो फिर आगे क्या पढ़ाएंगे, तो इसलिए हम उन्हीं बिंदुओं पे बात करेंगे, उन्हीं समस्याओं पे बात करेंगे जो 12th class की फर्स्ट चैप्टर के अकॉर्डिंग है। ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, लेकिन फिर भी एक समझ तो विकसित करेंगे ही कि उस समय विश्व में हो क्या क्या रहा था। उनके कुछ लीडरों की बात करेंगे कि कोरिया में उस समय लीडर कौन थे, वियतनाम में उस समय लीडर कौन थे, अमेरिका में उस समय स्थिति क्या चल रही थी, सोवियत रशिया क्या चाह रहा था, सोवियत रशिया चाह रहा था तो क्यों चाह रहा था। देखिए, इस पे एक डिस्कस करें, अगर डिस्कशन करके फिर निष्कर्ष निकालें तो एक चीज़ समझ में आती है कि जो उपनिवेशवाद है, जो कॉलोनियलिज्म है, इंपेरियलिज्म है, साम्राज्यवाद, उसके खिलाफ है ये सोवियत रशिया। ये जो देश हैं ये उसके खिलाफ हैं। क्यों खिलाफ हैं? खिलाफ होने का कारण ये है कि अगर कॉलोनियलिज्म होगा तो वहीं से कैपिटल भी जनरेट होगी, मतलब सीधे सीधे तौर पर पूंजीवाद आएगा। तो उपनिवेशवादों के खिलाफ तो हैं ये सोवियत समाजवादी राष्ट्र, लेकिन America, NATO members, France, Britain, ये तो जो कॉलोनियलिज्म है उसके अगेंस्ट है नहीं, ये तो है ही कैपिटलिस्ट। अगर किसी देश में कॉलोनी एस्टेब्लिश करेंगे लाइक इंडिया, तो वहीं से तो कैपिटल जनरेट होगी, वहीं से तो पैसा निकलेगा। तो आफ्टर सेकेंड वर्ल्ड वॉर हुआ ये कि जो भी कैपिटलिस्ट कंट्रीज थी या नाटो मेंबर्स थे, ब्रिटेन जहां जहां से एग्जिट करता गया, क्योंकि ब्रिटेन तो कमजोर हो गया था, तो जहां जहां से ब्रिटेन एग्जिट करता गया वहां वहां पे टेक ओवर करता गया अमेरिका, वहां वहां पे कंट्रोल अमेरिका करता गया। और रशिया को ऐसे फायदा मिला कि जो जो देश कोल्ड वर्ल्ड वॉर सेकंड में बर्बाद हो गए थे या जिनकी आर्थिक स्थिति खत्म सी हो गई थी, तो वहाँ वहाँ पर गरीबी, भुखमरी, बेरोजगारी, अशिक्षा, प्लस जो मार्क्सिस्ट थ्योरी है कि पूंजीवादी वर्सेस जो सर्वहारा वर्ग है, तो ये जो मार्क्सिस्ट थ्योरी है ये वहाँ पे अप्लाई होना स्टार्ट हो गई थी, क्योंकि देश गरीब हो गए थे, बर्बाद हो गए थे ना, इकोनॉमिक कॉलेप्स कर गए थे उनकी। तो वहाँ वहाँ पर ऑटोमेटिक समाजवाद या फिर जो रशियन या यूएसएसआर कंट्रोल था वो फैलता गया ऑटोमेटिक। इस बात से समस्या होती गई अमेरिका एंड पार्टीज को, कैसा हो क्यों रहा है। अमेरिका एंड नाटो मेंबर्स ये चाहते हैं कि वहाँ वहाँ पर कंट्रोल कर लें ये देश, सोवियत समाजवाद का कंट्रोल ना हो। यही लड़ाई है, यही विचारधारा की लड़ाई है Cold War में। अब ये जो कंट्रोलिंग की गई इसमें सबसे ज़्यादा प्रभावित हुए छोटे देश, छोटे देश like Cuba, like Vietnam, Korea etcetera, ये प्रभावित हुए सबसे ज़्यादा। ये क्यों प्रभावित हुए? रीज़न साफ है, छोटे देशों को ये यूज़ कर रहे थे अपने नेवल बेस बना करके। जैसे क्यूबा का ग्वांतनामो बे है, तो ग्वांतनामो बे जो नेवल बेस है वो अमेरिका ने ले रखा था पट्टे पे। दूसरी बात, जब नॉर्थ कोरिया पे कब्जा हो गया यूएसएसआर का, तब साउथ कोरिया पे यूएन के बैनर तले अमेरिका एंड नाटो मेंबर्स ने कंट्रोल करने की कोशिश करी। सेम वियतनाम में भी यही हुई। तो एक एक करके इस पर एक बार देख लेते हैं क्या है क्या नहीं है। तो हम्म यह है अमेरिका, दुनिया का मुखिया, और यहाँ एक कंट्री है ये क्यूबा।
अच्छा, क्यूबा का भी एक इतिहास है, क्योंकि जब हम लोग Cold War में क्यूबा मिसाइल क्राइसिस पढ़ते हैं 1962 का, तो एक उसका थोड़ा बैकग्राउंड अगर अपने को पता हो तो थोड़ा आसानी रहती है चीज़ों को समझने में। हुआ ये कि 1898, 1898 में हुआ क्या कि स्पेन और अमेरिका में एक ट्रीटी साइन हुई, एक संधि हुई, जिसमें 20 मिलियन डॉलर अमेरिका देगा स्पेन को, और उसके बदले स्पेन क्या क्या देगा, गुआना, फिलीपींस और प्यूर्टो रिको। प्यूर्टो रिको यही है बगल में, इसमें दिखेगा नहीं, पर जैसे ही गूगल करेंगे तो प्यूर्टो रिको दिख जाएगा। तो ये दे दिए गए। जब ब्रिटेन का कंट्रोल था ऑल ओवर वर्ल्ड पे, क्योंकि अमेरिका भी तो ब्रिटेन से आज़ाद हुआ है, तब ये साउथ अमेरिका और ये जो कैरिबियन कंट्रीज हैं एंड ऑल साउथ तक चलें अगर अपन, तो ये सब यूरोपियन कंट्रोल में थे। अब यूरोप की भी एक पॉलिटिक्स थी इसके पीछे, क्या थी कि ब्रिटेन नहीं चाहता था कि कोई भी फ्रांस, पुर्तगाल, स्पेन, हॉलैंड, नीदरलैंड जैसे देश शक्तिशाली बने, रूस जैसे देश शक्तिशाली बने, ऑस्ट्रिया, हंगरी एम्पायर जैसे देश शक्तिशाली बने, क्योंकि साउथ अमेरिका पे कंट्रोल करेंगे तो वहाँ के रिसोर्सेज को वो यूज़ करेंगे और शायद पावरफुल बन जाए। इतने में ये एक साइमन बोलिवर नाम का यूरोपियन व्यक्ति जो कोशिश करता है कि साउथ अमेरिकन कॉन्टिनेंट के अंदर रिवॉल्यूशन लाया जाए, क्रांति जगाई जाए, और जो भी कॉलोनी कॉलोनीज़ बनी हुई हैं, यूरोपियन कॉलोनीज़ हैं जो साउथ अमेरिका में, उन्हें आज़ाद करा दिया जाए। साइमन बोलिवर ने जब इसे आज़ाद करवाने की कोशिश करी तो उसी के सम्मान में बोलीविया देश भी साउथ अमेरिका में बन गया। लेकिन इतने डीप इतिहास की हम बात नहीं कर रहे, हम यही समझने की कोशिश कर रहे हैं कि यूरोपियन कंट्रोल में था ये, जो South America and Caribbean countries जो था ये यूरोपियन कंट्रोल में था, तो स्पेन के कंट्रोल में थी ये जगह। 1898 की ट्रीटी में स्पेन ने प्यूर्टो रिको, गुआना और ये फिलीपींस वगैरह दे दिए 20 मिलियन डॉलर में अमेरिका को। ठीक है, हुआ क्या कि क्यूबा जो है, क्यूबा के सिर पे हाथ रख दिया अमेरिका ने कि ये हमारा संरक्षित देश, संरक्षित राज्य बना रहेगा, कंट्रोल क्यूबा पे अमेरिका का रहेगा। 1902 में क्यूबा ने स्वतंत्रता भी प्राप्त कर ली अमेरिका से कि ठीक है भैया मैं स्वतंत्रता तो दे दो, अमेरिका ना स्वतंत्र हो जाओ, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपके foreign ministry and finance ministry, वित्त और विदेश मंत्रालय को अमेरिका देखेगा क्या करना है क्या नहीं करना है। क्यूबा ने सहमति जता दी, मरता क्या नहीं करता। तो ये सब कुछ हो गया। इसी समय ये ग्वांतनामो बे वाली जो मैंने बात बताई आपको, ग्वांतनामो बे का जो नेवल था, नेवल बेस था, उसे अपने कंट्रोल में कर लिया अमेरिका ने। यहाँ तक क्लियर है। अब हुआ क्या कि यहाँ पे जो क्यूबा में सरकार बनी आगे जाकर के, है नहीं, कहाँ गए, तो जो सरकार बनी वो थी बतिस्ता की। अब बतिस्ता एक कठपुतली सरकार थी, आप यूँ कह सकते हैं, कोई ज़्यादा दमदार पर्सनालिटी थी नहीं है, लेकिन आप कठपुतली ज़रूर कह सकते हैं इन्हें। और कठपुतली सरकार आपको पता है जो नेशनलिस्ट होते हैं उन्हें पसंद नहीं आती है। तो जो बतिस्ता थे ये एज अ कठपुतली थे अमेरिका के। इन बतिस्ता को हटा करके, ओहो, बतिस्ता को हटा करके ये फिदेल कास्त्रो, इन फिदेल कास्त्रो ने अपनी सरकार बना ली। फिदेल कास्त्रो एज ए राष्ट्रपति बन गए। ये सब 1960 के आसपास की बातें हैं ये, ठीक है। फिदेल कास्त्रो राष्ट्रपति बन गए। फिदेल कास्त्रो प्रभावित है निकिता ख्रुश्चेव के समाजवाद से। देखो होता है, जब वियतनाम पढ़ेंगे तो हो ची मिन ये भी इन्फ्लुएंस्ड होंगे समाजवाद से, कम्युनिज्म से, तो ये भी इन्फ्लुएंस्ड है निकिता ख्रुश्चेव के कम्युनिज्म से, समाजवाद से। तो इन्होंने क्यूबा के अंदर समाजवाद की स्थापना करने की कोशिश करी। अच्छा, इससे पहले भी एक छोटा सा कांड और है। अमेरिकन राष्ट्रपति जॉन एफ कैनेडी 1960 में बनते हैं। उनसे पहले आइजनहावर अमेरिका के प्रेसिडेंट थे। आइजनहावर ने किया क्या कि जो, अच्छा एक इसमें ही देख लेते हैं, हाँ, यहां से एक विमान उड़ता है, या मान लो कि अमेरिका का विमान था you to विमान। ये you to विमान सोवियत आसमान में जासूसी कर रहा था कि सोवियत रशिया क्या कर रहा है, क्या मिसाइल्स बना रहा है, एटम बम बना रहा है, नहीं बना रहा है, क्या कर रहा है, कोई सो रहा है, क्यों सो रहा है, मतलब एक्स वाई जेड, ये जासूसी कर रहे थे। सोवियत आर्मी ने पकड़ लिया, पकड़ लिया और पायलट को पूछा भाई क्या लेने आए हो? बोले साहब अमेरिका ने भेजा है और अमेरिकन है, जासूसी करने आए। यहाँ पे शांति थोड़ी भंग हो गई। आइजनहावर पे ब्लेम भी लगा, मामला गर्मा गर्मा गया। आइजनहावर ने कहा कि ये हम करते रहेंगे, भरोसा नहीं है हमें सोवियत रूस पे, भविष्य में किस टाइप के एक्सपेरिमेंट्स कर डाले, विश्व शांति को खतरा पहुंचा दे, खुद अमेरिका कुछ भी कर ले कोई दिक्कत नहीं, पर दूसरा नहीं करना चाहिए। तो इस टाइप से 1960 का ये you to विमान कांड था। ठीक है, सरकार बदली, जॉन एफ कैनेडी आया। जॉन एफ कैनेडी चाहते थे कि शांति बनी रहे, सद्भावना बनी रहे, निकिता क्रुश्चेव से बातचीत करते रहे। लेकिन 1961 में ये ये यहाँ पे Bay of Pigs, Bay of Pigs ये कोई सुअरों की खाड़ी नहीं है। यहाँ पर था क्या कि इस बे ऑफ पिग्स में जो क्यूबन रिफ्यूजीज थे उन क्यूबन रिफ्यूजीज को सपोर्ट किया अमेरिका ने कि हथियार लो और फिदेल कास्त्रो के अगेंस्ट चालू हो जाओ आप। फिदेल कास्त्रो की सरकार सैनिक ने इन रिफ्यूजीज की पावर को दबा दिया। 1961 का बे ऑफ पिग्स अटैक खत्म कर दिया। नेक्स्ट ईयर हुआ क्या, अमेरिका को जवाब देने के लिए एक शिप भेजी गई। यहाँ पे इसको साफ कर देते हैं, शिप तभी दिखेगी। हुआ यह कि रशिया ने अमेरिका को थोड़ा सद्बुद्धि देने के लिए एक जहाज भेजा, ठीक है, और इसमें शॉर्ट बैलिस्टिक मिसाइल्स की क्यूबा को एक शॉर्ट बैलिस्टिक मिसाइल्स लॉन्च करके अमेरिका को टारगेट करना था, जो अमेरिका इतना बड़े एरिया में कवर हो भी रहा है कि अगर उन शॉर्ट बैलिस्टिक मिसाइल्स को, जो उनमें न्यूक्लियर बम्स भी थे, अगर उनको लॉन्च कर दिया जाता एक बार तो ये इतना एरिया साफ हो जाता। डराने की कोशिश ये इसलिए किया गया था, अमेरिका को इसलिए सबक सिखाने की कोशिश की गई थी कि इसके अगेंस्ट अमेरिका ने भी कुछ कर रखा था। टर्की के अंदर, ये टर्की है, ये टर्की के अंदर इसने भी अपने रॉकेट लगा रखे थे अमेरिका ने यूएसएसआर पे ताकत का प्रदर्शन करने के लिए। तो यूएसएसआर कम थोड़ी है, वो क्यूबा पहुंच गया ऐसे कैसे ही। तो क्यूबन मिसाइल क्राइसिस एक तरीके से आप ये मान लो कि जो टर्की में रॉकेट लॉन्च थे उनका ही जवाब है ये। मेरे हिसाब से बात समझ में आ गई क्यूबन मिसाइल क्राइसिस हुआ क्यों था। खैर हुआ जो भी हुआ, जो होता है अच्छे के लिए होता है। शॉर्ट बैलिस्टिक मिसाइल्स जैसे आने लगी तो यहाँ पे अमेरिकन नेवी ने ब्लॉक कर दिया इसको। गर्मा गर्मी पे आ गया। सोवियत रशिया ने बोला कि ये ब्लॉकेट हटाओ। इधर फिदेल कास्त्रो कह रहे हैं कि आने दो, एक बार बस उड़ाना है अमेरिका को, साफ करना है सन की तानाशाह। जॉन एफ कैनेडी ने थोड़ी समझदारी दिखाई, निकिता खुश्चेव ने थोड़ी समझदारी दिखाई। जॉन एफ कैनेडी ने ब्लॉकेड हटाया, निकिता खुश्चेव अपने वापस ले गए। तो 62 के अंदर तो लगभग ये मान लो कि वर्ल्ड वॉर थर्ड छिड़ जाता, हो ही जाता, इतना गर्मा गर्मी वाला मुद्दा था ये। तो क्यूबा मिसाइल क्राइसिस क्लियर है मेरे हिसाब से यहाँ पे, शॉर्ट बैलिस्टिक मिसाइल्स क्लियर है। चलिए आगे नेक्स्ट। अब नेक्स्ट क्या है, हम्म नेक्स्ट है कोरियन वॉर। देखिए कोरियन वॉर स्टार्ट होती है 50 में और ख़त्म होती है 53 में। कैसे स्टार्ट होती है, इसके पीछे साफ साफ सा एक रीज़न है कि सोवियत रशिया में जो लेनिन की सरकार थी, व्लादिमीर लेनिन चौबीस में ख़त्म हो जाते हैं, वो डेथ हो जाती है उनकी। तो लेनिन ये चाहते थे कि पूरी दुनिया में समाजवाद को फैलाया जाए, पूरी दुनिया में। कहते थे कि समाजवाद एक निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है।
लेकिन जो जोसेफ स्टालिन बने आगे जाकर के राष्ट्रपति, वो कहते थे कि पूरी दुनिया में समाजवाद लागू करने से बढ़िया है एक ही देश में समाजवाद को सही तरीके से मेंटेन किया जाए। इस बात को लेकर के लेनिन के जो साथी थे ट्रॉटस्की, ट्रॉटस्की और जोसेफ स्टालिन के बीच में मतभेद भी हुए थे। इसलिए कहा जाता है कि ट्रॉटस्की को जब मरवाया गया तो शायद स्टालिन का ही हाथ था उसमें। तो ट्रॉटस्की भी यही चाहते थे कि लेनिन का समाजवाद पूरी दुनिया में फैले, स्टालिन चाहते थे कि सीमित दायरे में फैले। लेकिन वर्ल्ड वॉर जब ख़त्म हुई तो मैंने आपको पहले ही बताया स्टार्टिंग में कि बहुत सारे देशों की इकोनॉमी कोलैप्स कर गई थी और बहुत सारे देश खुद से इन्फ्लुएंस थे कि हाँ यहाँ पर होना चाहिए कम्युनिज्म, समाजवाद। तो ऐसे ही नॉर्थ कोरिया के अंदर जो आज किम जोंग उन नहीं है, उनके दादाजी किधर गए, ये रहे, ये किम इल सुंग, ये चाहते हैं कि हाँ नॉर्थ कोरिया में कम्युनिज्म आ जाए। इनके अगेंस्ट साउथ कोरिया में है सिंगमन री, ये चाहते हैं कि भैया कैपिटलिज्म रहे, डेमोक्रेसी रहे, इलेक्शन हो टाइमली, सब कुछ हो, मतलब अमेरिका वाली आइडियोलॉजी चाहते हैं सिंगमन री, और सोवियत रशिया वाली आइडियोलॉजी चाहते हैं किम इल सुंग। अच्छा, ये सपोर्ट ले रहे हैं सिंगमन री, कम्युनिज्म विरोधी हैं, तो ये सपोर्ट ले रहे हैं किसका, चियांग काई शेक का। अब ये चियांग काई शेक कौन है? ये शेख जो है चियांग काई शेक है, ये चाइना के वो लीडर हैं जो डॉक्टर सन यात सेन के बाद उनके उत्तराधिकारी के रूप में बनेंगे। देखो है क्या कहानी, थोड़ी डिटेल में है, एक बार इन पे बात कर ही ली जाए। जब चाइना में 1644, 1644 में मांचू वंश इस्टेब्लिश होता है चाइना में। इस मांचू वंश जो बिल्कुल यूरोपियन पावर्स को बायकाट नहीं करेगा, यूरोपियन पावर्स पूरे चाइना पे कब्जा कर लेगी, जापान रौंद डालेगा, मंचूरिया को निगल लेगा पूरा, बहुत कुछ हो जाएगा। तो उसके अगेंस्ट एक व्यक्ति डॉक्टर सन यात सेन इस मांचू डायनेस्टी का विरोध करते हैं और मांचू डायनेस्टी के अगेंस्ट चाइना में एक गवर्नमेंट स्टेब्लिश करने की कोशिश करते हैं। कॉमिंग ताल दंग बनाते हैं, इनके जो दल होता है उसका नाम होता है कॉमिंग ताल। तो डॉक्टर सन यात सेन 1911 में चीन में गणतांत्रिक क्रांति करते हैं, डेमोक्रेटिक रेवोल्यूशन करते हैं। ठीक है साहब, आगे जाके डॉक्टर सन यात सेन की डेथ हो जाती है। उनके एक उत्तराधिकारी होते हैं चियांग काई शेक, जिनके बारे में अभी अपन ने फोटो देखी थी, साइड में खड़े थे वो जो। तो डॉक्टर जो चियांग काई शेक है ये उनके उत्तराधिकारी हैं और ये पावर में आते हैं अब। ये भी कम्युनिस्ट विरोधी थे, लेकिन डॉक्टर सन यात सेन के टाइम से ही उनके पैरेलल माओ जिदोंग, माओ जिदोंग भी कम्युनिज्म एस्टेब्लिश कर चुके थे।
और माओ जेडोंग कम्युनिज्म एस्टेब्लिश कर चुके हैं, सब कुछ हो चुका है। अब टक्कर है माओ जेडोंग वर्सेस चियांग काई शेक की। तो वही बात है, माओ जेडोंग का सपोर्ट मिलेगा किम इल सुंग को, चियांग काई शेक भी कम्युनिस्ट विरोधी है, सिंगमन री भी कम्युनिस्ट विरोधी है, इनका सपोर्ट मिलेगा एक दूसरे को। मेरे हिसाब से कहानी समझ में आ गई है। हुआ ये कि 1950 के अंदर, 50 से पहले अगर बात करें, थोड़ा और पहले की बात करें, कोरिया को अगर स्पेशल समझने की कोशिश करें तो उन्नीस सौ चार पाँच में जब जापान रूस का युद्ध होगा, चार पाँच में जापान रौंद देगा पूरे रूस को, साफ कर देगा अच्छे से। तब यहाँ उससे पहले कोरिया में कोरियाई डायनेस्टी रूल करती थी, ठीक है। लेकिन आगे जाकर के इस पूरे कोरिया पे कब्जा हो जाएगा किसका, जापानीज का। सेकेंड वर्ल्ड वॉर खत्म हो जाएगा। तो होगा क्या कि समय के हिसाब से नॉर्थ कोरिया पे कब्जा कर लेंगे रशियंस, साम्यवादी रूस, और साउथ कोरिया पे तुरंत अमेरिकन, यूएन के बैनर तले अमेरिकन एंड नाटो मेंबर्स कब्जा कर लेंगे, ठीक है। ये हो गया। अब आगे जाके होगा क्या, 1948 में यूएन के बैनर तले इलेक्शन कराने की कोशिश की जाएगी कि नॉर्थ कोरिया साउथ कोरिया में इलेक्शन करा ली जाए। नॉर्थ कोरिया इलेक्शन कराने से मना कर देगा, समाजवादी परंपरा में इलेक्शन उस टाइप से होते नहीं जैसे डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट्स में होते हैं, मना कर देगा, गर्मा गर्मी हो जाएगी और नॉर्थ कोरिया अटैक कर देगा साउथ कोरिया के ऊपर। साउथ कोरिया पे जैसे अटैक होगा तो नॉर्थ कोरिया के सपोर्ट में चाइना, रशिया ये होंगे, साउथ कोरिया के सपोर्ट में अमेरिका एंड नाटो मेंबर्स होंगे और युद्ध छिड़ जाएगा। अच्छा युद्ध छिड़ेगा, चलेगा लगभग तीन साल तक। एक महान व्यक्ति हैं अमेरिकन जनरल मैक आर्थर, ये क्या करेंगे, एक नापलम होता है ज्वलनशील पदार्थ, उस नापलम को गिराएंगे नॉर्थ कोरिया पे, तगड़े तरीके से जलाएंगे, भयंकर भीषण अग्निवर्षा होगी, समझ लीजिए आप, सब कुछ हो जाएगा। इसका प्रोटेस्ट करते हुए, भयंकर प्रोटेस्ट करते हुए America and NATO members North Korea को आक्रमणकारी घोषित करा देंगे कि हाँ नॉर्थ कोरिया ने अटैक किया है। अच्छा, ये आक्रमणकारी कैसे घोषित करा दिए? सोवियत रशिया उस समय का है, चीन उस समय का है। तो बात यह है कि जब चियांग काई शेक 1949 में, स्थितियां बहुत बदल चुकी होगी, चीन का इतिहास पढ़ते हैं जब ज़्यादा अच्छे समझ में आती है अपने को, लेकिन शॉर्ट वे में समझ लीजिए कि 1949 के अंदर ये जो चियांग काई शेक नहीं है, ये भाग करके पहुंच जाएंगे ताइवान, चाइना से एग्जिट करके। कम्युनिस्ट रहने नहीं देंगे इनको, क्योंकि कम्युनिस्टों का पूरे चाइना पे कंट्रोल हो जाएगा 1949 का जो चाइनीज रेवोल्यूशन है। बस इतना समझ लीजिए, बाकी डिटेल में तो हम या नहीं कर सकते। तो माओ जेडोंग का कंट्रोल हो जाएगा। और माओ जेडोंग है कम्युनिस्ट, अमेरिका कम्युनिस्टों को चाहता नहीं कि कम्युनिस्टों का कंट्रोल हो कहीं पर भी। तो जब माओ जेडोंग का कंट्रोल हो जाएगा तो अमेरिका एंड नाटो मेंबर्स इसे मानने से मना कर देंगे कि ये भी कोई देश है। इस बात से खफा है सोवियत रशिया।
तो जब अमेरिका मना करेगा तो यानी यूएन मना करेगा, तो सोवियत रशिया बोलता है कि इस यूएन पे हमें भरोसा ही नहीं है, इसकी बैठक में हम पार्टिसिपेट ही नहीं करेंगे। तो सोवियत रशिया एक तरीके से एब्सेंट रहता है और उसी एब्सेंट रहने के दौरान फ़ायदा उठाते हैं अमेरिका ने नाटो मेंबर्स, और ये आक्रमणकारी घोषित कर देते हैं नॉर्थ कोरिया को। लेकिन स्थितियां बदलती है, ऐसा महसूस होता है चाइना को कि भैया बॉर्डर पार करके अमेरिका एंड नाटो मेंबर्स आ सकते हैं। चाइना के पास उतने अच्छे खासे हथियार तो नहीं थे, लेकिन भीड़ बहुत ज़्यादा थी। आज भी भीड़ बहुत ज़्यादा है, पॉपुलेशन अच्छी खासी है चाइना की, वरदान है। तो कहने का मतलब ये है कि चाइना को जब ये चीज़ें महसूस हुई तो चाइना और सोवियत रशिया ने मिल करके नॉर्थ कोरिया का साथ देने की कोशिश करी, अमेरिका एंड बाकी मेंबर्स लगे हुए थे। और 53 के अंदर 53 के अंदर लगभग लगभग ये मान लीजिए कि ये वॉर ख़त्म भी हो जाती है, शांति समझौता भी हो जाता है और नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया दो देश बन जाते हैं। भारत का इस समय स्टैंड क्या होता है? भारत ये मानता है कि नॉर्थ कोरिया का साथ दिया है चीन और सोवियत रशिया ने, तो दोनों को आक्रमणकारी मानता है। इस बात से चीन और सोवियत रशिया दोनों नाराज हो जाते हैं भारत से। फिर भारत ये कहता है कि अमेरिका को इसमें इंटरफेयर नहीं करना चाहिए, फिर अमेरिका नाराज हो जाता है भारत से। तो भारत की स्थिति ढुलमुल होती है इसमें। तो मेरे हिसाब से ये 1950 टू 53 का कोरियन वॉर समझ में आ गया होगा आपको। अब इसके बाद एक और घटना घटी 1955 के अंदर, वियतनाम वॉर। देखो क्या मैदान पहले तैयार था, ये तो बस लगातार धमाधम धमाधम होए जा रहे हैं। इसमें क्या है देखिए, हाँ इस पे अभी बात की थी अपन ने, ये वियतनाम का मैप रहा। अगर वियतनाम का उस समय का मैप देखें एक बार, ओहो, तो पुराना नाम जो है उसमें आपको मिलेगा वियतनाम के एरियाज का। हम्म ये पूरा वियतनाम जो है ये एक तो अनाम में बटा हुआ है, दूसरा ये टोंकिन में बटा हुआ है, लाओस एज it is है, इसका नाम सियाम था, और ये है कंबोडिया है, और ये कोचीन चाइना है। तो इस इंडो चाइना की अगर बात करें अपन एक बार, तो देखिए वापस Cold War, वापस वर्ल्ड वॉर में चलेंगे एक बार, ठीक है। वर्ल्ड वॉर से अगर पहले की बात करें अपन, तो ये पूरा का पूरा एरिया था फ्रांस के कंट्रोल में, पूरा एरिया। देखिए अगर इंडिया, म्यांमार, बर्मा, चाइना की बात करें तो ये तो कंट्रोल में है ब्रिटेन के, और बगल में ये जो इंडो चाइना वाला एरिया है ये कंट्रोल में है फ्रांस के। हुआ क्या, 1940 तक वर्ल्ड वॉर जब सेकंड चल रही है, 40 तक रौंद देंगे फ्रांस को जर्मनी, और फ्रांस को बैठा देंगे घुटने पे। तो जब जर्मनी जीत जाएगा तो जर्मनी के कंट्रोल में हो जाएंगी ये चीज़ें। हालांकि इसे जापान ले लेगा, खैर मित्र है जर्मनी जापान, तो तो जापान ले लेगा इसे। तो फ्रांस का कब्जा हटा, जापान का कब्जा बना। आगे जाके जब जापान पे भी बॉम्बिंग हो जाएगी हिरोशिमा नागासाकी पे 1945 में, तो जापान भी पीछे हट जाएगा, जापान से भी क्षेत्र निकल जाएंगे। इसी बीच में होगा क्या कि जो वियतनाम वियतनाम वाला एरिया नहीं है ये, जैसे कि ये टोंकिन, अनाम, इसको मिला करके वियतमिन्ह, इसका पुराना नाम वियतनाम का, इसकी स्थापना कर दी जाएगी हो ची मिन के द्वारा। अब हो ची मिन कौन है? ये है, ये भी पैदाइशी कम्युनिस्ट है, ये मान लीजिए आप, ये भी इन्फ्लुएंस्ड है सोवियत कम्युनिज्म से, चाइना से। तो यहाँ तो रशिया को देखो बिल्कुल बराबर बराबर सपोर्ट मिल रहा है दुनिया से, तो ये भी कम्युनिस्ट है। और ये वहाँ पे इस्टेब्लिश कर देंगे अच्छी खासी आराम से वियतनाम को कम्युनिस्ट। और अभी जब पहले लड़ रहे थे तो इंडो चाइना से लड़ रहे थे, फ्रांस और जापान ये जो कब्जा करने की कोशिश कर रहे थे। अब जब जापान भी सेकंड वर्ल्ड वॉर में 1945 के दौरान हिरोशिमा नागासाकी पे बॉम्बिंग हो जाएगी एटम बॉम्ब्स की, तो जापान भी ड्रॉबैक कर जाएगा। अब यहाँ पे वापस कंट्रोल करने की कोशिश करेगा फ्रांस कि भाई मेरा कंट्रोल वापस करो। पर फ्रांस लड़ भिड़ करके थोड़ा बहुत हिस्सा इसमें ले लेते हैं, कि थोड़ा बहुत हिस्सा लेने की कोशिश करेगा, मिल भी जाएगा इसे। तो बात वही हो गई वापस से कि नॉर्थ वियतनाम के अंदर हो ची मिन्ह कम्युनिज्म है, साउथ वियतनाम के अंदर फ्रांस। फ्रांस पे जब भारी पड़ने लगेंगे चीन और सोवियत रशिया, तब अमेरिका एंट्री करेगा, नाटो मेंबर्स एंट्री करेंगे कि मिलकर सामना करेंगे कम्युनिज्म का। तो आज Cold War की बातें समझ में कि किस टाइप से, मतलब डायरेक्ट नहीं लड़ रहे हैं, किसी तीसरे प्लेयर पे आके दोनों लड़ रहे हैं, नुकसान हो तो इसका हो। अब इस वॉर में क्या है कि महान लाओस ने अपनी ज़मीन दे दी कि यहाँ से अभी अटैक करेंगे साउथ वियतनाम पे, यहाँ से भी अटैक करेंगे। तो हुआ यह कि 1963 से लेकर 1970 नहीं 1964 से लेकर 1973 तक इन नौ सालों के अंदर धमाधम बॉम्बिंग होगी किसके ऊपर? लाओस के ऊपर। शानदार बॉम्बिंग होगी, हर आठ मिनट में एक बॉम्ब गिरता था, इस टाइप की गणित है। और लाओस पूरा मलबे के ढेर में हो गया था तैयार। तो चीज़ें बदलती गई, स्थितियां बहुत डेंजर होती गई और अमेरिका यहाँ एंट्री कर गया वियतनाम के अंदर। अब अमेरिका जब एंट्री कर गया तो साउथ वियतनाम के अंदर ये महान पुरुष हैं बाओ दाई, इनके नेतृत्व में इलेक्शन कराए गए, जनता ने वोट ही नहीं दिया इनको। तो जो बाओ दाई थे, बाओ दाई को वोट ही नहीं मिले और इनका नाम तुरंत हटाया गया और इनकी जगह दूसरा नगो दियम, इन्हें साउथ कोरिया, साउथ वियतनाम का राष्ट्रपति बनाने पे सहमति बनी और इनको इनके नेतृत्व में इलेक्शन करवाए गए। और वियतनाम से 1973 से लेकर 75 तक अमेरिका वापस निकल गया। ऐसा कहा जाता है कि वियतनाम में अमेरिका को मुंह की खानी पड़ी थी, क्योंकि परोक्ष रूप से या प्रत्यक्ष रूप से बात की जाए तो कम्युनिज्म ही यहाँ पे जीता था। काफ़ी सारा नुकसान भी हुआ था, सब कुछ काफ़ी मारपीट काट पीट हुई, लेकिन ये हमारे 12th में नहीं है, ठीक है, तो इस पर इतनी बात करेंगे भी नहीं हम। इसके बाद एक और समस्या पैदा हुई थी 1973 की। इसको छोटा सा समझेंगे, ज़्यादा नहीं, क्योंकि अगले लेक्चर्स में इसके बारे में अच्छी खासी बात होगी। गल्फ वॉर हुआ क्या था, सोवियत आर्मी ने अरब नेशंस को सपोर्ट किया, हथियार प्रोवाइड कराए। चौथी पांचवी गल्फ वॉर है ये, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि इसको सिर्फ शॉर्ट में मैं समझेंगे, बाकी अगले नेक्स्ट चैप्टर्स में इसको डिटेलिंग करेंगे आराम से। तो सोवियत सोवियत जो नेशन है यूएसएसआर, इसने अरबन अरब अरब जो कंट्रीज़ हैं उन्हें हथियार प्रोवाइड करवाए। लगातार ये जीतने में भी आ गए थे। इसराइल के पास में जो सिनाई पेनिनसुला है, यहाँ पे धमाधम इसराइल पर अटैक हो रहा था। इसराइल हारने की स्थिति में आ गया था, लेकिन अचानक एक अरब कंट्री इजिप्ट, इसने साथ छोड़ दिया और ये मिल गया अमेरिका के साथ। और 1973 का ये गल्फ वॉर भी अमेरिका एंड बाकी पार्टीज जीत गई। ऐसी बहुत सारी समस्याएं पैदा हुई थी। 1971 का इंडिया पाकिस्तान वॉर देख लीजिए आप। इस वॉर के अंदर पाकिस्तान को सपोर्ट कर रहा था अमेरिका और भारत को सपोर्ट कर रहे थे यूएसएसआर। 71 अगस्त में जो ट्रीटी हुई थी, फ्रेंडशिप ट्रीटी 20 इयर्स की। तो कहने का मतलब ये ये Cold War के दौरान आमने सामने दोनों नहीं लड़े हैं। रीगन, रोनाल्ड रीगन जब अमेरिकन राष्ट्रपति बना तब स्टार्स वॉर, तो स्टार वॉर्स की स्थितियां पैदा हो गई थी कि अंतरिक्ष के अंदर सेना वगैरह, दूसरी चीज़ अंतरिक्ष के अंदर सीधे तौर पर सैटेलाइट्स वगैरह, इन चीज़ों को लॉन्च किया जाए। तो अलग अलग क्षेत्रों के अंदर होने वाली आइडियोलॉजिकल फाइट थी ये कि एक तरफ सोशलिस्ट कम्युनिस्ट कंट्रीज यूएसएसआर, दूसरी तरफ यूएसए से यूएसए की NATO members, SEATO members, CENTO members, ये लड़ रहे थे। तो मेरे हिसाब से यहाँ तक ये जो Cold War है, Cold War कहाँ कहाँ पर किस किस जगह पे कैसे कैसे हावी रहा, समझ में आ गया होगा। तो इसे एक बार बुक से पढ़ लेना। इसके बाद नेक्स्ट चैप्टर उस पर हम डिस्कशन करेंगे। आपका यहाँ तक साथ देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।